हे फ्रेंड्स वेलकम बैक और चालन्ज आटीसी में आथ सो आज हम फिर आ चुके हमारा नया चाप्टर लेके हमारा नया चाप्टर क्या है हमारा थ्री डाइमेशनल सेब जो है आज हमारा 18 चाप्टर है हमारा 6 क्लास का ये चाप्टर हमाज लेने वाले इसके साथ ही हम हमारा प्रैक्टिस सेट 41 भी इसी लेक्चर में देखने वाले वीडियो को एन तक जरूर देखना अगर वीडियो पसंद आतो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना चलो तो फिर स्टार्ट करते हमारा आज का 18 नमबर का लेक्चर चलो तो फिर स्टार्ट करते हमारा आज का लेक्चर ओके सो आज हम क्या देखने वाले थ्री डाइमेशनल सेब जो है वो देखने वाले ओके सो हमारे श्याम बईया जो है आज बहुत खूस है क्यों खूस है वो बुल रहें now this is the last lecture sorry last practice set ओके सो इनको पता है कि यह हमारा क्या है last practice set है कौनसे class का 6 class का हमारा last practice set जो है आज हम देखने वाले तो यह बहुत भाइपी है अभी हम three dimensional देखने वाले इसका मतला हम 3D जो है 3D जो है वो सेब्स देखने वाले 3D सेब्स जो है वो हम आज देखने वाले है ओके इसके पहले हमने क्या देखा हमने वही structure shape की हमने properties देखे हो के हम पिछले कोई कुछ तीन चाप्टर से लेकर हम आज तक क्या कर रहे है हम स्रिफ shape के हम shape triangle shape हो गया quadrilateral हो गया हम इनके ही बारे में देख रहे हैं ओके आज वही इस में देखेंगे इस lecture में देखने आज देखेंगे हमारा first वो जो three dimensional shape है उसमें first shape है हमारा क्या है क्यूबडल और rectangular prism ओके सो हम यह जो point है हम आज देखने वाले ओके सो इसके साथ both point भी देखेंगे सो यह हमारा क्या हो गया यह हो गया हमारा first point तो क्यूबड क्या होता है और rectangular prism क्या होता है क्यूबडल prism क्या होता है और rectangular prism क्या होता है यह हम आज देखने वाले ओके सो सबसे पहले हमारे पास एक क्या है यह हमारे पास एक रेक्टेंगुलर प्रिजम है ओके सो ऐसे कुछ होता है ओके सबसे पहले हम रेक्टेंगुलर प्रिजम देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर मैंने दो अलग-अलग डाइग्राम ड्रॉक किया ओके सो यहाँ पर सी यहाँ पर यहाँ पर मैंने सेप यहां पर कईसे बनता है उसको कितने साइड से कितने एक से की यहां पर हम ने देखने के लिए हमने इसे पूरा ओपन कर दिए यहां पर और यहाँ पे हम बोले है कि यह rectangle हे ऋके यह जो बॉक्स दिर्ख रहा है वो वही है बत हमने उसके पूरा ओपन कर दियो कि उसके सारे पिंच यू ओपन करके हमने यहाँ पे लगा दियो कि इसलिए हमें ऐसा कुछ धुकर मैंने और ज AH P क्या देखेंगे, rectangle prism की जो हमारी properties है, वो हम देखेंगे, ओके, सु हमारा क्या है सबसे पहले, rectangular prism है, ओके, सो इसमें क्या बोल रहा है, all the faces, all the faces of cuboidal are rectangular and the opposite faces are identical or concurrent, this cuboid is also quadrilateral prism, ओके, इस diagram में देखेंगे, सबसे पहले हमें यहाँ पे हमारी vertex क्या है, ओके, तो vertex के कौन कुन कुन है, फिर यहाँ पें देखेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे हमारी aig kundi, और यहाँ पर faces कौन कुन है वो यहाँ पर हम देखने वाले, के, हम उटेक्स हम किसको बोलते हैं हमने पिली लेक्चार में व發現 यहाँ पर किसे हैं करते हैं वह क्या होता है हमने वह तो के देख चुके या पर मैं फिर रिवाइस करके movimento Lear हम नच्जी और के बन्ता है मारा वहित Tomorrow Alo चुनर में करते हैं दो लाइंसrendre हमारा वर्टेक्स वही हो जाता है हमारा वर्टेक्स ओके तो यहां पर इस डाइग्राम में से हमें क्या फाइंड करना है वर्टेक्स फाइंड करना है ओके तो यहां पर यह फर्स साइड हो गया और सेकंड साइड जो यह दोनों साइड जहां टच हो रही है जहां टच हो रही उसकी चारो साइड्स ओके इसकी चारो साइड्स जो लास्ट में जो साइड्स आरी उसे हम क्या कहते है एज कहते है जिसको जिस जगह दूसरी साइड टच हो सकती है उस जगह को क्या कहते है हम एज कहते है ओके फिर क्या आता है हमारा फेसेस फिर फेसेस आने क्या होता है यह यहां सबसे पहले वहल्टाइस के लिए हम क्या करने वाले हैं हम कॉर्णर करेंगे हमारे ओके यहां पर देखो यहां फिर्स्ट कॉर्णर मिल रहा है उपर 2nd, 3rd and 4, यहां पर 4 हो गया, फिर यहां नीचे देखेंगे हम यहां पर 1,2,3 यहां पर इस सइट कहीतो भी होंगा, 4, वोके सो यहां पर हमें वल्टाइस कितने मिले यहां पर हमें 8 मिले, ओके तुम्हें ध्यान में देना है, क्या हमारे कॉर्णर को ओके हमारे कॉर्ण बोलो या दो स्क्वेर बोलो कोई भी दो सेप टच हो कोई भी दो सेप टच हो के सो इस जगह को क्या बोलते थे हम एज बोलते थे ओके सो यहाँ पर हम फाइंड करेंगे यहाँ पर हम यहाँ पर इस सेप में देखेंगे हम हमारी एजेस कौन-कौन सी है तो यहाँ पर सबसे प तक कही तो भी यहां पर नांट ने एलेवन इसका मतलब हमें एजेस कितने मिले है यहाँ पर यहाँ पर ट्वेल एजेस मिल चुके हैं तो यहाँ पर हमें वर्टासि कितने मिले एट मिले एजस कितने मिले ट्वेल मिल चुगे ओके अभी टाइम है हमारा फेसेस फाइंड करने का तो फेसेस हमने किसे बोला था यह जो हमें दिख रहे है यह जो हमें दिख रहे है यह जो हमें बाहर से दिख रहे है यह जो फेसेस है यह दिख रहे है उसे हम फेसेस बोलते ह तो हमने यहाँ पर इसको भी तुम डायरेक्ट बोल सकते हो यह जो हमें दिख रहे हैं यहाँ पर सेकंड नेट एक्जांपल में नेट वाले फिगर में वह हमारे क्या हो गए फेसेस होंगे ओके यहाँ पर हम चेक करेंगे यहाँ पर हम चेक करेंगे यहाँ पर हमारा हो गया फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिप्थ, और फिख्थ, इसका मतलब हमारे पास कितने फेसेस है, वो six सीख्स फेसेस है, ओके, तो यहाँ पर हमने, हमने वल्टाइसेग्स भी फाइंड कर लिए, यहाँ पर एजेज भी क्या होता हमें पता चल चुका है, करेंगे हमारे सबसे पहले हम क्या सी एक एज फिर यहाँ पर एडी टू बी सी थ्री क्यू आर फोर होगी ओके सो फोर हमने यहाँ पर काउंटर काउंट कर लिए ओके फिर हमारा को क्या वर्टिकल लाइन्स देखना है फिर यहाँ पर डी एस वन होगी CR1 होगी, ओके, यहाँ पर BQ होगी और यहाँ पर AP होगी, ओके, यहाँ पर हमने, हमको कितने मिली, 4s मिली, फिर यहाँ पर कितने हुए, 4, 4, 8 हमें मिल जुके, ओके, सो हमने क्या किया सबसे पहले, हमने horizontally count के, ओके, सो यह होगी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, एन फोर्थ, ओके यह 4 होगी फिर हमारा time कहाँ पर आया 1, 2, 3, 4 यहाँ पर हो गई 4 फिर यहाँ पर आएंगी 1, 2, 3, 4 इसका मतलब इस rectangular prism में हमारे पास कितनी edges हो गई हमारे पास 12 जो है यहाँ पर 12 जो है हमारे पास total 12 edges होगी यहाँ पर हम लिख लेते है 12 edges होगी फिर हमको क्या find करना है हमें find करना है vertices ओके तो हम यहाँ पर vertices find करेंगे तो हमारे पर total vertices कितने है ओके चो हम vertices किसे बोलते हैं vertices हमारे corner को बोलते हैं यहाँ पर हम देखेंगे हमारे corner कितने हैं तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 ओके इसका मतलब हमारे पास vertices कितने हैं वो है 8 हमारे पास कितने vertices 8 है ओके फिर हमारे rectangular prism में faces check करेंगे हम क्या करेंगे check हमारे rectangular prism में faces check करेंगे ओके तो यहाँ पर हम देखेंगे सबसे पहले हमारा first face यह हो गया यहाँ पर हमने यह वाले तो से फेसेस देख चुके यह फोर हमने फेसेस देख चुके ओके फिर हम क्या चेक करेंगे हमारा यह जो यह इस साइड का राइट साइड का हमारा एक फेस हो जाएंगा और लेट साइड का हमारा एक फेस हो जाएंगा ओके तो हमारे टोटल कितने फ तो हमें यहाँ पर हमें 56 फैसिस मिल चुके होगे सो हमारे जो रिक्टांगुलर प्रीजम है रिक्टांगुलर प्रीजम जो है उसमें हमने कितने क्या- rewarding यॉस देखे हा सारी लाइन टज होती है कॉर्णर को हमने बोला एजस वर्टाइस कितनी है हमारी एट है वहाँ वर्टाइस कितनी है एट है हमारे रेक्टांगुलर प्रिजम में एट वर्टाइस है हमने बोल दिया फिर हमारा आया फेस फेस हम किसे बोलते हम जिसे बार से जिस सेप को हम बार यहां पर फैसिस मिल चुके है उके तो यहां पर हमने टीनों जो हमें सफितिति च्लेटर में इस य कॉट्टें प्राइड्सध सेट मैं जो हमेंद कैनल n présent geleićन में मुप is के लिए अभी हम find करेंगे क्यूब के लिए हम vertices faces और आपर एज हम Find करेंगे OOK Q कितने sides होते हैं यहाँ पर हमंक हमारे vertices कितले होते हैं सुरी vertices हम सबसे पहले vertices देखेंगे OOK so vertices के लिए हम क्या count करते हमारी horizontal line count करने सबसे पहले 123 और इस side कई तो भी इस से से तो यहाँ पर कई तो भी एक line होगी, तो यहाँ पर हमारे होगी 4 होगी, फिर अपर side देखेंगे हम, फिर अपर side देखेंगे हम, यहाँ पर 4 गे, कितने vertices मिल रहे हमें, यहाँ पर यह हो गए हमने, क्या sco h? अभी एजेस फाइड किया ओके स्वमने कितने अजेस मिले यापर में यहाँ पर हमें तो purchases में यह क्या होता है तो वान टो त्री फॉर फाइव सीक्स सेवन एन एट ओके सो हमें हमारे वर्टाइस कितने मिल रहे हमें हमारे को हमारे वर्टाइस कितने मिल रहे हमारे एट वर्टाइस मिल रहे हो के वर्टाइस हमें ध्यान देना है वर्टाइस क्या होता है हमारा कॉर्णर ओके जितने भी यहाँ पर हमें कितने faces मिल रहे six faces मिल चुके ओके सो यहाँ पर भी तुम काउंट कर सकते हो वान टू उस साइड होगा थ्री यहाँ पर फोर ओके फिर अप एंड डाउन के दो होगे तो जाएंगे हमारे six यहाँ पर भी हमें क्या करना है यहाँ पर भी हमें क्या करना है यहाँ पर भी हमें यहाँ पर vertices हमारी find करनी है यहाँपर Niagara find करनी है यहाँ पर faces find करने है और यहाँ पर ages भी है ages भी find करने ओके तो हमारी vertices हम सबसे पहले find करेंगे hostile vertices यानि क्या होता है हमारे corner ओके यहाँ पर one two three four five six सो हमें कितने हमारे vertices मिले यहाँ पर हमें six जो है six जो है हमारे vertices मिले ओके फिर next हमारा क्या है faces है ओके तो यहाँ पर faces हमने हमारे net diagram अगर तुम किसी भी shape का net diagram ड्रॉ करोंगे तो तुमें direct तुमारे faces जो है वहाँ पर दिख जाएंगे ओके तो यहाँ पर हमें कितने faces है one two three four and five ओके तो यहाँ पर हमारे triangular prism को हमारे कितने faces है हमारे five faces है ओके फिर क्या आता है हमारा edges आते है फिर क्या आता है हमारा edges आते है ओके तो चलो फिर edges count करते ओके तो हमारा एज़ेस क्या होता है जहां दो सेप टच होते हैं उस लाइन को हम एज बोलते हैं ओके लिए आपर one होगी यापर two यापर three यापर four ओके स्याफर फूर ओके फिर उपर देखेंगे five six फिर हमार ये वर्टिकल लाइन seven eight nine ओके इसका मतलब हवारे पास कितने एघैस है सबसे पहले हमने क्या क्या-वन फिर यह पुर्घ्य क्ल HEY चुर्घी क्ले हँ सके फ्रडेशं ले लिये है फिर हमने क्या किए यह जो डो ट्राइंगल है उनके दो दो होच्छे हो कि यहाँ पर हमने हो गे फोर और फोर एट हो गया और यह जो हो गया हमारा वर्टिकल यह जो लाइन है टच वो हो गई हमारी नाइन ओके सो यहाँ पर हमने क्या है हमारे ट्रेंगुलर प्रिजम में वर्टाइस कितने होते है शीक्स वर्टाइस होते है फेस कितने फेस कितने होते है फाई होते है ओके तो यहाँ पर हमने देख चुके यहाँ पर हमने देख चुके फिर हमारा क्या आता है सिलेंडर आता है ओके सिलेंडर कैसे बनता है दो सर्कुलर पार्ट एंड वन क्या होता है हमारा पास रेक्टांगुलर पर कट ओके So, paper, paper से बनाऊ तो तुम ledegर कर तीन से बनाऊ तो तीन ओके, So, वो based on material है, So, यहाँ पर एक rectangular shape और हमें दो circle shape चीए, उससे हमारा क्या बनता है, Cylinder यहाँ पर त्यार हो जाता है, So, यहाँ पर हमारा यह, Cylinder हो चुका है, So, यहाँ पर हमें देखना है, कि हमारे सिलेंडर में वर्टाइस होते है क्या वर्टाइस होते है क्या फिर यहाँ पर फेसेस होते है क्या ओके सो फेसेस होते है क्या हम देखेंगे वर्टाइस होते है क्या देखेंगे और हम देखेंगे हमारे पास एजेस होते है क्या हमारे सिलेंडर में एजेस होते है क्या यहाँ पर हमारे cylinder पर कभी corner देखे हैं कि हमने नहीं इसका मतलब हमारे cylinder जो होते हैं उसमें vertices नहीं होते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे 0 फिर आता है हमारा face फिर आता है हमारा face ओके तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा faces कितने होते हैं एक होता है दो faces होते हैं तो यहाँ पर हमारा कुनता फेसे काई यहां पर हम लिख लेते हैं यह यहां पर हम लिख लेते हैं यहां यहां पर नहीं होता है सब्सक्रणिया तो तुम्हें ध्यान में रखना है हमारे सिलेंडर में वन दो फेसेस होते हैं कुन-कुन ते एक सर्कुलर होता है और एक कर्ड होता है ओके फिर हमारा क्या है इज है ओके सो यह हमारे कितने होते हैं हमारे सर्कल में एज होता है तू हमारे सर्कल में कितने होते हैं तू होते है यहाँ पर यह वाला एक सर्कल टच है और ये उपर का जोट सर्कल टच है इस लाइन को एसेतं कितनी सर्कुलर दो सर्कुलर एजस है या पर हम लिकेंगे दो सर्कूलर एसेत्स हमारे शिरेंडर में हमारे होते हैं तुम्हें ध्यान में रखना है रहना एज से वर्टाइसे जो है वह ओ lim. सिलेंडर में नहीं होते हैं फिरी 12 होते हैं तो होते हैं थे और फिर ठाव केए हमने यहां धेखेंगे पहले यहां पे प्रॉपर्टिक का प्रॉपर्टिक क्या होता है उसको कितना साइड होती है वो फोर साइड का होता है ओके तो यहाँ पर हमें इस पिराबिड में क्या दिखरा है यहाँ पर फोर साइड दिख रही है यहाँ पर हमें फोर साइड दिख रही है इसका मतलब यहाँ पर हमारे इस पिराबिड पर हमारा कॉड्राटिक का लिंक है ओके तो यहाँ पर हमने नेट सेब दे चुके हमारा यह है और यहाँ पर हमने नेट ड्रॉ कर लि हटेंगे ओके सवरं टूतीज है फिर बीड हम हमारा कितने फैस्प फैस्प मेसे ने कोंट किया तो यहां पर हम लिकेंगे हमारे कितने scar fins हम करेंगे हम करेंगे season's या पर हम करेंगे लीधिस चेक पर तह चलो हम वदत हैसे सेकרת और वजैसे जाने तो यहां पर हमारे वर्टाइस कितने ओके तो यह हो गया फरस्ट टू ट्री फॉर एंड फाइव के तो हमारे कितने वर्टाइस मिले हमको यहाँ पर फाइव वर्टाइस मिले ओके तो यहाँ पर फाइव फेसेस मिले हमें और फाइव वर्टाइस मिले ओके नेक्स्ट हम चेक करने वाल इट 6 7 & 8 Okay so, यहाँ पर हमें कितनी एजस मिलीय है हमें यहाँ पर 8 AGES मिल चुके ओके हमने यहाँ पर कितने फाइड किया एज हमने 8 AGES हमने फाइड कर लिए Okay, so हमारे quadrar Yogur pyramid में puticular pyramid में कितने क्या है हमारे faces कितने है faces 1 watch okay faces 5, vertices is 5Scटने है इज दिट सो नेक्स सेप्न क्या है हमारा नेक्स सेफ है ट्रांगुलर फिरविट ऐसका जो बेस ए हम इसे क्या वो कहते हैं बेसक्त है यहाँ पर हमारा इसका बेस क्या बोले हमने हमारा Quadratic जो दहा वो इसकाë Base था, क्या हमें Quadri Angular Pir FIRABID का बेस क्या था? हमारा यह जो Quadratic था, ओके इसलिए हमने उसे Quadri Angular PirABID भोले, यहाँ पर Trangle Base है, इसलिए हमने यहाँ पर Trangle भोले, ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर faces, count कर लेते, हमारे net diagram जो हुए हम इसे हम क्या कर लेते हैं हमारे faces जो है वह count कर लेते हैं और या पर 1, 2, 3, and 4 हमारा पास कितने faces मिले यहाप रहा हमें दही सो ध्लिखेंगे four faces मिले अभी हमारा क्यों में हमें हमारा wordizes count करनेका हमारा time है तो यहाँ पर हम देखेंगे vertices, तो vertices यहने क्या होता है, हमारा होता है corner, तो यहाँ पर हो गया 1, 2, 3 and 4, तो हमारे पास vertices भी कितने मिले हैं, हमारे पास 4 मिले हैं, तो यहाँ पर हमारे faces भी 4 हुए, vertices भी 4 हुए, तो फिर next हमारे क्या है, edges देखते हैं, edges देखेंगे यहाँ पर यहाँ पे count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, ओके तो हमारे पास कितने edges मिली अबे, हमारे पास 6 edges मिल चुके, ओके, तो हमारे triangular pyramid में, triangular pyramid में कितना क्या होता है, faces होते है 4, faces होते है 4, vertices होते है 4, और हमारे edges जो होते हैं, कितने होते हैं, 6 होते हैं, ओके, तो यह जो हमने सारे faces देखे, अ हम vertices हम कैसे count करेंगे और हमारे ages जो है वो हम कैसे count करेंगे तुम्हें समझ गया होंगा okay ages हम किसको कहते है जहाँ दो shape touch हो जहाँ दो shape touch हो उस line को हम ages कहते है vertices क्या होता है हमारे corner होते है हमारे faces क्या होते है जो shape हमें बाहर से दिखता है उससे हम क्या कहते है हमारा faces कहते हो कि तुम्हें थोड़ा बहुत knowledge आ गया होंगा सो आगे हम प्रैक्टिस अट लेंगे वहाँ पर भी और से और से वहाँ पर हम देख लेंगे और यहाँ पर हमको circular ages बता रहा है और इसका मतलब यहाँ पर हमार पास vertex भी होगा यहाँ पर हमार पास face भी होगे और यहाँ पर हमारा यहाँ पर हम फेसेज देखेंगे तो यहाँ पर भी दो फेसेज होते यहाँ पर भी दो फेसेज होते बट एक कर्व होती है और एक फ्लैट होती है ओके सर्कुलर और फ्लैट एक होती है और एक कर्व होती है जैसे हमने सिलेंडर में देखे वैसे ही सेब जो है यहाँ पर दिय कुछ प्रिंगें खीजिए अनिवरे काने तक ही ब्रक्राइव क्या होन नहीं जो हमारा कौन अजने और को यहां पर मैं नहीं जो छे ऑफ चे ऑंसे के बंड से कौन बोले और यहां पर यहां पर हमने कौन रॉक कि वहां पर हमने वल्टाइसेस फाइंड के हमारा एक वल्टाइसेस उसमें होता है फिर हमने क्या देखा हमने फेसेस दीके हमारा फेसेस कितने है टू फेसेस है एक कर्वड है और एक फ्लाट है ओके फिर नेक्स्ट हमारा क्या है एजेस है फिर हम क्या देखेंगे एजेस देखेंगे तो इक सरकल लेंगे और एक हम एक कम पेपर लेंगे जो हमारे पिरविट सेप में होगा Coach pin type में पेपर होगा उस पेपर को हम लेते ओके ड़ीर फर यहाँ पर one age मील चुके के सुमने एज F모क क्या फेसेξ months और वोल्टायस हमने पराइं कर लिया, Etria को हमारे फेसेज जो होते वो क्या होते हमेरे mes क्या होते हमारे फ्रोपोर्शन ओते हैं, बे इस की फ्रोपोर्शन ऑते हैं तो ऐसे भी रहे सकता है तुम ऐसे रेको ушकें दो फेसेश होते हैं बोल दिया और हमारा फरस्त कंता पिस सूता है एक फ्लैक् फेसल होता है और सेकड कर फेसल होता है तो यहां पर हमार पास दो फेसल होता है कोन में इसके बाद हम देखेंगे हमारा Paradise Tekken से लगहाँ चैतीजावीर करें गेज़ोंगाश सरकल भलट होता है बट वो ज्यारोट टाइप से तुम चारो अगर तुम फोर क्षेड़ों से अगर में तुम देखूंगे तो तुमें वो खृ propor ही दिखेंगा जिसे अगर लेपश से देखें तो वो सरकल ढिखेंगा उसे क्या कहते हैं नहीं है CODY हो है वो हो जाता है हमारा स्पेर हो जाता है ओके सो हमारे स्पेर को स्पेर को वर्टाइस होगी क्या यहां पर हम वर्टाइस चेक करेंगे सबसे पहले वर्टाइस चेक करेंगे फेस चेक करेंगे फेस होते हैं क्या ओके फिर क्या चेक करेंगे हमारा एजेस चेक करेंगे ओके त ने, टरकल होता है तो कॉर्णर रहेगा ऐसी कोई बात होगी नहीं, ओके दो यहां पर वल्टाइस किटने आएगे, जिरो आएगे, ओके, फेस होगा क्या, हाँ, उसमें वन कर फेस होगा, ओके, तुम उपर से देखो, एक फेस देखेगा, साईड से देखो, फेस देखेगा, उसके next side से देखो one ही face देखेगा ओके अगर तुम्हें अगर उसको फुरा खोल भी लिये तो तुम्हें one ही face देखेगा ओके इसका मतलब हमारे spare में कितने faces होते है one face sorry one face होता है के one face होते हैं के ओक जुक किया होता है कर फेस मिलता है नहीं हमारे बास एज 그냥 आप जाता है जाहां two हमने अभी तक के कौन-कुन साफ शेब देखे यहाँ पर हमने उपर से लेकर नीचे तक सबसे पहले ट्रेंगुलर प्रिजम देखे फिर नेक्स देखे हमने क्यूब देखे फिर देखे हमने ट्रैंगुलर प्रिजम देखे फिर हमने सिलेंडर देखे फिर हमने पिराबिड देखे फिराबिड में हमने टू टाइपस देखे और टाइपस होते होके तो यहाँ पे हमें मिला यहाँ पे कौडराइंगुलर मिला और यहाँ पे हमें ट्रैंगुलर पिराबिड मिला फिर हम ध्यान में देना है हमारा vertex कैसे find करते हम가지 हैं कैसे find करते हमें क यहlyejस कैसे find करते हाँ we replace होता है हमको पताचल चुका है औस हम रएड़ी हैं हमारे प्राक्टिस सेट see करने के लिए ओके तो चलो फिर जम करते हमारे सबसे पहले हमें दिया है हमारे सीलेंडर में हम कारें गेंगे hmand करेंगे वह इतने होते हैं क्या मैंने फ्रे थे कर नर को क्या हमकिए हमारे वर्टाइसेस भोलते हैं सो अंगा से ऋंगर में यिक पीन हिएस मतलब हमार। है कनो आ में चैनल होते हैं वह पर हम लिख लेते सो हमारे फेसेस कितने होते हैं हमारे faces हो जाते हैं two but one क्या होता है हमारा one हो जाता है हाँ होते हैं तो वो कितने होते हैं यह भी टू होते हैं तू होते हैं वो कौन से होते हैं वो होते हैं हमारे सर्कुलर होते हैं यहाँ पर हमने लिख चुके हैं कि हमारे पास टू सर्कुलर होते हैं फेसेस टू होते हैं एक करवड होता है और यह क्या होता है एक सर्कुलर होता है ओके सो यहाँ पर हमने सिलेंडर के लिए सिलेंडर के लिए हमने यहाँ पर फाइंड कर ले ओके फिर नेक्स्ट हम क्या देखने वाले हम कौन देखने वाले उपपर हमने कौन देख चुके ओक उपर हमने कौन देख चुके तो यहाँ पर हम उनके बारे में लिख लेते हैं हमने उपर क्या देखा, तो यहाँ पर भी हम, यहाँ पर भी हम देख लेते हैं, वो क्या होता है, और उसको हम कैसे लिखते हैं, ओके, तो यहाँ पर हमारे faces कितने होते हैं, हमारे कोन में, कोन में कितने faces होते हैं, two faces होते हैं, two faces होते हैं, तो तो होते हैं, बट कोन कोन से होते एक होता है कि हमारे पास लिए यह हो जाता है हमारे पास पर इस अहां सेιο सिलंडिकल हो गया या फिर कूंड हो गया जो संकल सेप में होते उनमें अपनाइ होता है तो यहाँ पर हमें मिल चुका है, फिर हमें हमारे vertices होती है क्या, हाँ vertices होती है, कहाँ पर है vertices, यह जो है हमारी vertices है, हमारा corner जो यहाँ पर हमें मिल रहा है, फिर हमारे पास क्या है, हमारे पास age है, तो age कितनी होती है, age भी 1 ही होती है, क्योंकि यह हमारा cone जो है, only two shapes से मिलकर ब हो जाती है हमारी circular तो यहाँ पर हमने circular लिख ल Kath врем क्या क्या होता है हमारे कौन में फेस होती है एक कर्ड होता है और एक फ्लैट होता है फिर हमने क्या देखा वर्ट आशिस कितने होते है वन होती है फिर हमने देखा एजस कितने होते है वन होती है बट वो कैसी होती है सर्कुलर होती है ओके यहाँ पर हमने दो सेब देख चुक अभी हमें क्या देखना है अभी हमारा कौन कौन सा सेफ है पिराबिट में हमें हमारा पेंटागोनल हमारा पिराबिट है यहाँ पर हमें क्या-क्या फाइंड करना है हमारको फेसेस फाइंड करना है हमको क्या-क्या फाइंड करना है फेसेस यहाँ पर वर्टाइसेस फाइंड हो गया फिर हमारा यह सेकन हो गया फिर थर्ड हो गया यह फोर्थ हो गया यह साइड का 5 6 ओके यहाँ पर यहाँ पर हमको कितने faces मिले six faces मिल जूके ओके तो यहाँ पर हमने six faces find कर लिए यह down face और यह जो side में यह one two three four five ओके उपर के 5 और नीचे जो बेस है वो लेके कितने faces होगे वो six faces होगे ओके फिर vertices कितने हैं वर्टाइस याईने corner corner कितने हमार पास one two three four five and six okay तो हमारे पास vertices भी कितने six है ओके तो यहाँ पर face six होगे vertices six होगे फिर हमार पास edges चेक करेंगे तो यह जेस हम केशे पाइन करते हैं जहां 2 safe touch हो 1, 2, 3, 4, 5, यहां पर हो गया 6, यह हो गया 7, यह हो गया 8, यह हो गया 9, यह हो गया 10 तो यहां पर हमें कितने ages मिले, यहां पर हमें 10 जो है, यहां पर 10 ages मिल चुके ओके यहाँ पर हमने pentagonal के लिए तुम्हें confused नहीं होना है pentagonal एक different होता है और pentagonal pyramid एक different shape होता है ओके अगर pentagonal बोलोंगे तो तुम्हार पास श्रिप यह base आएंगा यह तुम्हार पास base आएंगा ओके अगर pyramid बोलोंगे तो ऐसा कुछ structure आजाएंगा स्ट्रक्चर तुम्हार पास आजाएगा ओके तो यहाँ पर पिर्यामिट के लिए faces कितने होते 6 होते हैं वर्टाइस कितने होते हैं और ages कितने होते हैं तेन होते हैं ओके यहाँ पर हमने pentagonal pyramid के लिए find कर लिए next step क्या है हमारा next step क्या है हमारा hexagonal pyramid okay तो hexagonal pyramid तो चलो यहाँ पर हमें क्या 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 काउंट करना है हमार को faces काउंट करना है तो यहाँ पर हमें faces काउंट करना है ओके फिर next हमें क्या find करना है हमें वर्टाइस is find करना है तो यहाँ पर हम लिखेंगे वर्टाइस फाइड करना है फिर नेक्स्ट हमें क्या फाइड करना है हमको फाइड करना है नेक्स्ट एजस फाइड करना है ओके तो यहाँ पर हमने लिख चुके ओके सो फेशेस कुन कितने हैं हम चेक करेंगे चलो सबसे पहले हम फेशेस चेक करते हमारे एक्जागुनल पिराबिट में ह 4, 5, 6, and 7, okay, so faces कितने हैं हमार पस, 7 है, okay, तो faces हमको मिल चुके, 7 faces मिल चुके, okay, तो 7 faces हमने find कर लिया, फिर क्या है vertices, तो vertices के लिए हम corner count करेंगे, तो यहाँ पर हम देखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7, okay, so यहाँ पर हमको, यहाँ पर हमको vertices कितने मिल रहे, 7 मिल रहे, okay, so हमें कित हमें हमारा age count करने का, okay, so यहाँ पर ages count करेंगे, चलो 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, 6 होगे, 7, 8, 9, 10, 11, 12, okay, so यहाँ पर हमें कितने ages मिल चुके हैं हमें, यहाँ पर हमें हमारे hexagonal pyramid में 12 ages मिल चुके हो, okay, हमने कितने count किया, 12 ages count कर चुके ओक, तो तुम्हें अभी थोड़ा बहुत और समझ गया होंगा कि हम कैसे फाइंड करते हैं वर्टाइस किसे बोलते हैं और हम एजस किसे बोलते हैं तो यहाँ पर हमारा है अभी हमने क्या देखा है अभी हमार पास क्या है यहाँ पर हमार पास प्रीसम आए ओके चौप सब्सक्राइब प्रीजम के लिए फाइन करेंगे faces find करेंगे यहाँ पर prism के लिए हम find करेंगे worldizes find करेंगे worldizes find करेंगे और हम क्या find करेंगे edges find करेंगे तो यहाँ पर हम edges find करेंगे तो यहाँ पर चलो faces find करते हैं तो faces कितने हैं हमारा पहले सबसे पहले हम बोल देंगे कि हमारा base जो है बेस और उपपर उस बेस के उपपर का दो सेफ ओके दो सेफ होगे फिर हमारे साइड किसे बाजाएंगे फिर हमारा क्या है फिर हमारा क्या है वर्टाइस कितने मिले ट्वेल वर्टाइस मिल चुके अभी अभी टाइम है हमारा एजस फाइंड करने का ओके सो एजस कितने होते हैं हमारे 123456 ओके वह नीचे के 6 होगे उपर 123456 ओके तो यहाँ पर उपर भी 6 होगे फिर हम वर्टिकल चेक करेंगे यहां पर हमें कितने मिल रहे हैं हमको हमको मिल रहे हैं यहाँ पर हमें कितने मिल रहे हैं हमको 18 ओके तो यहां पर हमने एक्जागुनल प्रिजम के लिए एक्जागुनल प्रिजम के लिए हमने फाइंड कर लिया हमारे एक्जागुनल प्रिजम में कितने फेस हो रहे हैं हमार फिर हमारा next क्या है हमारा pentagonal ओके तो यहाँ पर pentagonal prism है हमने उपपर क्या दिखा था pentagonal pyramid देखा था pentagonal pyramid देखा था तो हमारे पास क्या है अभी pentagonal prism है ओके तो यहाँ पर भी pentagonal prism के लिए भी हम क्या find करने वाले faces find करने वाले वर्टाइसेस फाइंड करने वाले, ओके वर्टाइसेस फाइंड करने वाले, और क्या फाइंड करने वाले, एजस फाइंड करने वाले, तो एजस फाइंड करेंगे चलो, तो फेसेस कितने हैं, वो चेक करते हैं, सबसे पहले, नीचे का एक हो गया, ओके, फिर क्या आ रहा है ये 1 हो गया, फिर हो गया 2, ये वह गया 3, ये वह गया 4 और ये हो गया 5, ओके 5 फ्लस 2 कितने होते हैं, फ्लस 2 एवन, इसका मतलब हमकितने स circumstance मिल रहा है, 7 फेस समेन उख इसका मतलब हमार पास, इसका मतलब हमार पास, इसका मतलब हमार पास वर्टाइस कितने है, 10 है, ओके, उपर 5, नीचे 5, हमार पास 10 वर्टाइस मिल चुके, ओके, अभी हम एजस फाइन करेंगे, तो एजस फाइन करने के लिए हम क्या करते है, जा साइड हम काउंट करते है, उ इसका मतलब 3x5 आया है इसका मतलब हमार पास कितने एजेस है हमार पास है 15 एजेस है ओके 15 एजेस है तो यहाँ पर हमने पेंटागोनल पिर्याबिट के लिए भी हमने फाइंड कर लिया ओके तुमें लगे तो और तुम फाइंड कर सकते हो और तुम फाइंड कर सकते हो और से के उनमें फेसेस्ट कितने वर्टाइस्ट कितने पर सकते हैं तो यहाँ में हमारे फ्रांस धतका उवे dedic का जो लास्ट कोच्म था पैंट्यागोंल प्राइबिट वह संद कर लिए उसके फेसेस्ट करनेए welcome फाइस एक होता है जो साइड को हमने बोल दिया ओके तो यहाँ पर हमने इतने सारे सेप का यह पेंटागुनल पिराबिट हो गया हेग्जागुनल पिराबिट हो गया हेग्जागुनल पिराबिट हो गया ओके पेंटागुनल पिराबिट हो गया कौन हो गया स्पेर हो गया कौन हो गया ओके यहाँ यहां पर triangular pandemic हो गया quadring quadri angular predict हो गया फिर हमने आपर देखा cylinder देखा फिर देखा थिर देका हमने triangular ND का फिर हमने देखा Q dua का और फिर हमने देखा rectangular prism तो यहां पर यहां पर हमने maximum maximum बहुत सारे faces जो है वह देख चुक्ए उसके faces देखे KC कैसे करते उके उसके व्ल्काइश से लेक्चर में अच्छे से देख चुके और या था हमारा लास्ट दिटी से इसको धरीकिल से देख चुके अगर फिर भी कोई ड्ाउट होगा ना वह खुना और चॉन। सब्सक्राइब करना भी मत भूलना क्योंकि मैं इस चानल में फिप्ट क्लास तू टेन क्लास सारा स्टडी मटेरियल अपलोड करते रहता हूँ math related with the PDF ओके विट पीडियाप ओके सो इस PDF को भी मैं description box में दे दूँगा इसके लिंक मैं description box में दे दूँगा तो तुम जाके डाउनलोड करके रख लेना ओके इस वीडियो और इस चानल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना क्योंकि वो भी ऐसे material PDF जैसे material का लाब उटा पाए ओके सो शेयर करना भी मत भूलना चलो तो फिर मिलते हैं हम अभी next class में seven class में मिलेंगे अभी हम direct और हम दो तिन इस six class के related और हम lecture लेंगे हम ऐसे lecture लेंगे जिसमें हम part one और part two फूरा cover करेंगे जो exam के लिए होगा तुमारे ओके सो इसलिए हम करें कि subscribe करके रखना जब भी हम upload करेंगे वो वीडियो तुम्हें direct notification मिल जाएंगा ओके सो notification का bell icon भी वो on करना मत भूलना ओके सो चलो फिर मिलते हैं next class में तब तक के लिए बबाई